नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्टर मीलम शर्मा इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि मॉक्सी फोर्स सीवी 625 टैबलेट का उप्यों किन कंडीशन्स में किया जाता है मॉक्सी फोर्स सीवी टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और मॉक्सी फोर्स सीवी टैबलेट की वजह से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं और यह भी डिस्कस करेंगे कि मॉक्सी फोर्स सीवी टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किम कंडिशन्स में Moxiforce CV टेबलेट को लेना रेकमेंदेर नहीं होता है Moxiforce CV टेबलेट एक एंटि बायोटिक दवा है Moxiforce CV टेबलेट का उपयोग शरीर में बैक्टीरियल इंफेक्शन होने पर किया जाता है जैसे त्वचा पर कोई घाव या त्वचा पर कोई इंफेक्शन होने पर, फेफ्लों में इंफेक्शन होने पर, निमोनिया होने पर, फेट में इंफेक्शन होने पर, दातों या मसूरों में इंफेक्शन होने पर, जोडों या हड्डियों में इंफेक्शन होने पर, और कान Dr. Moxiforce CV Tablet को लेनी की सलाह दे सकता है। शरीर में infection होने पर आपको बुखार हो सकता है। इसलिए बुखार होने पर भी आपका Dr. Moxiforce CV Tablet को लेनी की सलाह दे सकता है। फेफडो में infection होने पर खांसी हो सकती है। इसलिए खांसी को ठीक करने के लिए भी आपका Dr. Moxiforce CV Tablet को लेने की सलाह दे सकता है, इसके अलावा भी बहुत से ऐसी कंडीशन्स है जिन में आपका Dr. Moxiforce CV Tablet को लेने की सलाह दे सकता है Moxiforce CV एक brand name है, Moxiforce CV Tablet के अंदर salt composition Amoxicillin 500 Mg और Potassium Lavulinate 125 Mg होता है दोस्तों खृपया वीडियो को लाइक करना न भूलें। अब हम दिसकस करेंगे कि मौक्सीफोर्स CV टैबलेट को कैसे लेना रेटमेंडेड होता है। Moxiforze CV Tablet को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है आमतोर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यत्तियों को दॉक्तर Moxiforze CV 625 Tablet को दिन में दो बार लेने की सलव देते हैं लेकिन मौक्सी फोर्स सीवी टैबलेट की खुराक उंगर, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यत्तियों में इससे अलग भी हो सकती है इसलिए आपको मौक्सी फोर्स सीवी टैबलेट को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए और डॉक्टर की सलाह के बिना मौक्सी फोर्स सीवी टैबलेट को नहीं लेना चाहिए आपको मौक्सी फोर्स सीवी टैबलेट को उतने समय तक पूरा लेना चाहिए जितने समय के लिए आपके डॉक्टर ने मौक्सी फोर्स सीवी टैबलेट को लेने की सलाह दी है क्योंकि Moxiforce CV Tablet को अपनी मर्जी से पहले बंद कर देने से आपका infection वापिस आ सकता है अब हम discuss करेंगे कि Moxiforce CV Tablet की वजह से क्या side effects हो सकते है वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में Moxiforce CV Tablet की वजह से कोई side effects नहीं होते है लेकिन कुछ percent व्यक्तियों में Moxiforce CV Tablet की वजह से कुछ सामाने side effects हो सकते है जैसे उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, बधजमी, त्वचा पर रैशेस, पेट में दर्ध और दस्थ हो सकते है अब हम discuss करेंगे की Moxiforce CV Tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किन conditions में Moxiforce CV Tablet को लेना recommended नहीं होता है Moxiforce CV Tablet viral infection होने पर, जैसे जुखाम या flu होने पर काम नहीं करती है इसलिए Antibiotic दवाओं को तभी लेना चाहिए, जब जरुरत हो, बार-बार या बिना जरुरत के Antibiotic दवाओं को लेने से Antibiotic Resistance हो सकता है और Antibiotic Resistance होने पर, वो Antibiotic दवा आपके शरीर में काम नहीं करेगी और ऐसी स्थिती में, infection को ठीक करने के लिए, आपके डॉक्तर को दूसरी Antibiotic दवा देनी पर सकती है अगर किसी व्यक्ति को लिवर या किड्नी की कोई समस्या है, तो ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्तर को बताना चाहिए क्योंकि लिवर और किड्नी की बीमारी से पीडित व्यक्तियों में Moxiforce CV टैबलेट की डोस घटानी पर सकती है अगर किसी व्यक्ति को Amoxicillin, Clevolanic Acid, Penicillin Antibiotic या Sifloosporin Antibiotic दवाओं से अलर्जी है तो ऐसे व्यक्तियों को मॉक्सिफोर्स CV टेबलेट का सेवन नहीं करना चाहिए और ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को भी पताना चाहिए। अब हम जानेंगे कि क्या प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं मौक्सिफोर्स सीवी टैबलेट को ले सकती है या नहीं? वैसे Moxie Force CV Tablet प्रेगनिंट महिलाओं और स्थनपान करा रही महिलाओं को कोई नुकसान नहीं पहुचाती है. लेकिन प्रेगनिंट महिलाओं और स्थनपान करा रही महिलाओं को टॉक्टर Moxie Force CV Tablet को लेने की सलाह तभी देते हैं. जब मॉक्सी फोर्स सीवी टैबलेट का देना बहुत ही जरूरी हो इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को मॉक्सी फोर्स सीवी टैबलेट को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए और डॉक्टर की सलाह के बिना प्रेगनेंट महि तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका मॉक्सी फोर्स सीवी टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं